दो नवंबर को देश की वो घटना कोई कैसे भूल सकता है जब काला कोट यानी वकील और वर्दी वाले आमने सामने थे एक मामूली से पार्किंग विवाद पर। इस घटना ने एक तरह से खाकी और काला कोट को शर्मसार करके रख दिया है। ये ऐसी घटना थी जिसके बाद पुलिस वालों का गुस्सा इस तरह से था कि मंगलवार को पुलिस हेडक्वार्टर पर 11 घंटे तक वो प्रदर्शन करते रहे। और इस पर हमारे साथ बात करने के लिए तीन महत्वपूर्ण लोग हैं। दिल्ली बार काउंसिल के सदस्य हैं मुरारी तिवारी जी, साथ में दिल्ली बार काउंसिल के सेक्रेटरी हैं और विष्णु शर्मा जी, साथ में फॉर्मर एसीपी दिल्ली पुलिस हैं वेदभूषण जी। तो सबसे पहले वेदभूषण जी, आपसे सवाल है कि ये जिस तरह से 11 घंटे तक घेराबंदी की गई पुलिस हेडक्वार्टर को, ये कितना जायज़ है?
देखिए, अकेले बदनाम नहीं होना मुझे ज़माने में, अकेले मुझे बदनाम नहीं होना ज़माने में, लिख लिख कर तुझे भी मशहूर करेंगे हम। केवल एक तरफ की कार्रवाई चल रही है, एक तरफ की कार्रवाई। हम तो हमारे दामन पर तो बहुत दाग हैं, पर दामन उजला आपका भी नहीं है। एक बहुत लंबी फहरिस्त है कि उन एडवोकेट्स के खिलाफ क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं, ट्रायल चल रहे हैं, कन्विक्ट हो चुके हैं। तो केवल एक पक्ष को ना दिखाया जाए, हमारी दरखास्त भी सुनी जाए, हमारी फरियाद भी सुनी जाए। और इसी फरियाद को सुनने के लिए जिसको कि तमाम प्रोटेस्ट और डेमोन्स्ट्रेशन का नाम ले रहे हैं, तो आप इसी बिल्डिंग में अपनी फरियाद मांगने के लिए आएंगे। ये जो पुलिस वाले थे, क्योंकि वो इतने हताहत हुए इन सारे मामले से, ठीक है, हाई कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया कि छः हफ्ते के अंदर इंक्वायरी होगी, वी आर रेडी, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं उसको, उसके बावजूद भी मारा जा रहा है, उसके बावजूद भी पीटा जा रहा है, तो इनकी सुरक्षा कौन देगा? इसीलिए वो गुहार लगाने के लिए, अपनी प्रेयर करने के लिए, क्योंकि हमारा मुख्यालय आईटीओ पर है, पुलिस मुख्यालय के अंदर, वहाँ पर रिक्वेस्ट करने गए थे कि सर हम ड्यूटी कैसे करें, अपनी ड्यूटी को सरंजाम कैसे दें, हमें मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। tis hazari court के प्रांगण में बीस बीस गाड़ियां जलाई गईं, उसमें डेढ़ सौ क्रिमिनल्स उस टाइम अंडर ट्रायल प्रिजनर्स बंद थे, जिसमें उन्नाव केस का इतना मशहूर केस, उसका सेंगर अक्यूज्ड अंदर था, उसके अंदर मर्डर केस के ट्रायल के अक्यूज्ड अंदर थे, ग्यारह महिलाएं अंदर थीं। जिस तरह से आगजनी हुई, यदि वो लोग मर जाते तो क्या कोई संस्था, कोई कोर्ट, कोई वकील इस चीज़ की जिम्मेदारी लेता? उसकी भी भर्त्सना पुलिस की थी। चित भी तुम्हारी और पट भी हमारी, हम तुम्हें ये करने नहीं देंगे और मरने भी नहीं देंगे।
लेकिन
कहीं तो कोई तो लिमिट हो।
वे जी वे जी वे जी
कोई अब स्ट्राइक चल रही है तो कोई लिमिट नहीं है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया की आप सुनते नहीं है, वो आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई कॉल ऑफ कर लो, आ, क्योंकि अब आप वो इतनी टीथलेस ऑर्गेनाइजेशन ऐसा महसूस ऐसा महसूस हो रहा है कि पिछली बार भी आपको याद होगा, जब 88 में किरण बेदी का केस हुआ था तो उस उस टाइम पर 90 दिन हड़ताल चली थी।
जी।
उसमें सबसे ज्यादा नुकसान किसका होता है? पुलिस तो नौकरी कर रही है, ये लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल, किरण बेदी पर, किरण किरण बेदी पर आएंगे।
सबसे ज्यादा नुकसान तो सबसे ज्यादा नुकसान तो एक आम आदमी को हो रहा है, जिसके
जी
वेद जी, वेद जी, मैं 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 देखिए देखिए सबसे बड़ी बात समझिए।
चालान पेश होने हैं, जिसके कोर्ट चल रहे हैं, जिस, जिसका आदमी जेल में बंद है, जो ट्रायल चाहता है, जो न्याय मांगने के लिए इन कोर्ट्स के अंदर आ रहा है। आपने ताला लगा रखा है उसको, बिल्कुल कोर्ट को हाईजैक कर रखा है सिस्टम को।
नहीं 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 नहीं, देखिए पुलिस की नौकरी में पुलिस को सरकारी तनख्वाह आती है, वो एक दिन डेमोन्स्ट्रेशन करे, आधे दिन करे, दस दिन करे, पचास दिन करे, उसको तनख्वाह आ रही है।
जी। जी
वो अलाउड ही नहीं है, वो अलाउड नहीं है डेमोन्स्ट्रेशन, बिल्कुल अलाउड।
वकील को रोज अगर आपको लगता है अलाउड नहीं है तो फिर ये आईटीओ पे क्या था, आईटीओ पे क्या था?
वो प्रेयर थी, अपने प्रेयर के लिए भी ना जाए, बताओ कहाँ जाए फिर हम लोग?
ओह, मतलब मतलब ग्यारह घंटे लगातार प्रेयर। आप प्रेयर करते तो मंदिर में जाते, मस्जिद में जाते, गुरुद्वारे में।
नहीं अपने अफसरों के पास जाएंगे। नहीं आप तो आप तो वैसी आप नहीं, हमारे मंदिर है, यस, हम पुलिस हेडक्वार्टर हमारा हमारा मुख्यालय है,
वो मंदिर आपके अफसर आपके लिए भगवान है क्या? मतलब आप ये मतलब नहीं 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 नहीं, ये क्या बात कर रहे हैं पुलिस हेडक्वार्टर में? क्या
बिल्कुल बिल्कुल
हमारा मुख्यालय है।
आप किसी को, मुझे एक बात बताइए, क्या आप वहां पर किसी और एजेंसी को प्रेयर करने की अनुमति देते हैं क्या कि दिल्ली में?
खूब जाते हैं, खूब डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं।
नहीं नहीं नहीं, not at all, नहीं नहीं नहीं।
आप देखिए, आप इतिहास देखिए, आप आरटीआई आरटीआई लगाइए, आप आरटीआई लगाइए, आपको जवाब मिलेगा।
आप देखिए, आप देखिए क्या किया आपने, आपने नहीं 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 नहीं, देखिए आपके अफसर ने अपनी स्किन बचाने के लिए हाई कोर्ट का ऑर्डर आया इतवार को, आपके जितने भी अफसर थे उन्होंने सोची समझी साजिश के तहत ये आईटीओ पे जो डेमोन्स्ट्रेशन का ड्रामा किया आप लोगों ने, आप लोगों ने कोई लॉ अबाइडिंग में कोई सिटीजन नहीं है, आपने कॉन्स्टिट्यूशन का बिल्कुल ध्यान नहीं रखा, आपने कोई सर्विस एक्ट का ध्यान नहीं रखा, आपने किसी तरीके का आपने लॉ का बिल्कुल ध्यान नहीं रखा।
वहां कोई तोड़फोड़ नहीं हुई, कोई आगजनी नहीं हुई, वहां कोई आगजनी नहीं हुई, वहां पर कोई तोड़फोड़ नहीं हुई, कोई कानून को हाथ में नहीं लिया गया,
बिल्कुल,
एक
कोई कानून को हाथ में नहीं लिया गया।
इसको लोकतांत्रिक नहीं कहा जा सकता है बिल्कुल, लेकिन मुरारी जी
डेमोन्स्ट्रेशन के लिए जगह तय की गई है कि जंतर, आपको अगर करना ही था, आपको डेमोन्स्ट्रेशन करना था, आप करते, आप जंतर मंतर पर जाते, अपनी मांग रखते, आप मीडिया के माध्यम से रखते, लेकिन आपने ऐसा कोई रास्ता नहीं चुना।
जी
आपने चुना कि हाईलाइट आने के लिए ऑल ओवर इंडिया में कौन सा ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से आपको ऐसा डेमोन्स्ट्रेशन करना पड़ा? कितने आपके, कितने आपके पुलिस पुलिस
अब मैं आपकी बात का जवाब दूंगा, मुझे एक मिनट दिया जाए।
मैं
ऑफिसर हॉस्पिटल में भर्ती हैं, कितने आपके लोगों के फ्रैक्चर हुआ है, कितने लोगों को गोली लगी है, कितने लोग इंजर्ड हैं, आप मुझे बताइए आंकड़े। आपने बोला कि हमारी बीस गाड़ियां जली, आप देखिए वहां पर एक पुलिस की जीप को सिर्फ जलाया गया, किसने जलाया गया, किसने किया, ये नहीं अभी तक पता
विष्णु जी,
ये तो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, आप इंतजार तो कीजिए, आप इंतजार तो करो।
लगा, ये इंक्वायरी। लेकिन लेकिन एक अधिवक्ता, एक अधिवक्ता जिंदगी और मौत से लड़ रहा है और आज वो सेंट स्टीफन हॉस्पिटल में अगर वो मर जाता तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेता? एक अधिवक्ता जिसकी उंगलियां कट गई हैं गोली से, आप बताइए परमानेंटली वो डिसेबल हो गया है पूरी जिंदगी भर के लिए, लिखेगा तो कलम नहीं चला पाएगा।
विष्णु जी, मेरा एक, मेरा आपसे एक सवाल है, मेरा एक सवाल है आपसे,
तीसरी चीज आपने, तीसरी वेद जी एक सेकंड, आपके टाइम मैंने रोका नहीं मैंने, उसके बाद समझिए आप कह रहे हैं स्ट्राइक से वकीलों का भला हो रहा है, क्या भला हो रहा है? वकील तो रोज खाता है, रोज कमाने वाला है, पर अपीयरेंस कोर्ट में जाके पैसे लेता है। जितने दिन स्ट्राइक है वकील के घर में चूल्हा नहीं जल रहा। आज कम से कम एक लाख एडवोकेट में से पचास हजार एडवोकेट ऐसे हैं जिनके घर में आज प्रॉब्लम है।
मना कौन कर रहा है, मना कौन कर रहा है?
नहीं, आप मुझे एक बात बताइए, आप गोली चला दें, आप गोली चला दें, आप घायल कर दें और आप कह रहे हैं मना नहीं, वाह नहीं, जांच, जांच तीन
जाइए आपको कोर्ट ओपन कीजिए, काम कीजिए, उसकी तो जांच होएगी, वो तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, जांच में
मैं
सौ
पता लग जाएगा।
बिल्कुल, तो गोली
विष्णु जी एक एक बात का मैं जवाब दूंगा।
क्योंकि जवाब देना भी उतना ही ज़रूरी होता है। तो अभी आपने रिसेंटली देखा कि एक हॉस्पिटल में एक लेडी कुछ प्रोटेस्ट की तो आपके एक एसीपी ने मुंह पे थप्पड़ मार दिया, जिसके लिए आपके डिपार्टमेंट ने सस्पेंड किया।
आप इस मामले को करें, आप, आप पुराने मामलों को करेंगे तो फिर बहुत सारी लंबी रजिस्ट है।
आपने ऐसी बात ही कर दी कि वकील भी अंदर जाते हैं, तो जो
आप
हाँ जाते हैं, बिल्कुल
जो जो गुनाह करेगा वो तो जाएगा,
जाएगा,
जाएगा, बिल्कुल जाएगा,
नंबर वन।
बिल्कुल जाएगा।
बेद जी जरा सा दो मिनट पेशेंस रखें हम लोग।
बिल्कुल जाएगा।
आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करें। आपने कह दिया कि उस दिन सेंगर का मैटर लगा हुआ था, एक छोटी सी पार्किंग की बात थी, पंद्रह लोग एक आदमी को अंदर ले जाते हैं, उसको पीटते हैं, पीटने के बाद वहाँ डिस्ट्रिक्ट जज, वहीं tis hazari का डिस्ट्रिक्ट जज और चार जुडिशियल ऑफिसर जाते हैं और वहाँ का चौकी इंचार्ज आता है, वहाँ का एसएचओ आता है। सबने रिक्वेस्ट की उनसे कि भाई आप इसको छोड़ दीजिए, क्यों नहीं छोड़ते हैं? जब तक उस पर गोली नहीं लगी, जब दो तीन और लोगों को जब तक इंजरी नहीं हुई। मैं नहीं बेदी मेरी नहीं नहीं
नहीं ऐसे नहीं घुसी, वो तोड़ के घुसे हैं लॉकअप को, ऐसे गोली नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं,
आप आप
लगी है।
गलत बात, गलत बात,
वीडियोस
देखिए, हर
नहीं।
देखिए आप, वीडियोस अवेलेबल हैं, वीडियोस है,
एक सेंटेंस का, हर एक सेंटेंस का जवाब है, हर एक सेंटेंस,
हाँ हाँ, नो
वीडियोस है, आप देखिए उन वीडियोस को।
हर एक एक मिनट विष्णु जी, हर एक सेंटेंस का जवाब है।
जी,
Let me complete within a minute. उसके बाद जब आप गोली मारते हो तो हमारा तो इतना सा एक रिक्वेस्ट था बेद जी कि अगर आप एक ऑर्डिनरी कोर्स में एक आदमी किसी को गोली मारता है, गोली मारना तो बहुत दूर की बात है, अगर छोटी सी पिटाई कर दे तो पुलिस का काम है उसको थाने में ले जाना, अरेस्ट करना, उसने जो हथियार यूज किया उस हथियार को इम्पाउंड करना। तो आप पुलिस इस तरह का, आपसे मैं एक ही जवाब चाहता हूँ कि क्या हम 307 के केस में भी पहले इंक्वायरी करते हैं?
इंक्वायरी करते हैं,
अर्नेश कुमार का जजमेंट है स्टेट ऑफ बिहार, हाँ। उसमें सात साल तक की जो सजा है उसमें नोटिस देने का एक प्रोविजन बना हुआ है, उसमें भी पुलिस की मर्जी है कि जिसको मन करता है नोटिस देती है, जिसको मन करता है अरेस्ट करती है।
प्रावधान है।
तो यहाँ 307 का सीधा सीधा मैटर है, जहाँ एक फायरिंग हुई, एक आदमी के चेस्ट में गोली लगी, तो क्या आप इस बात को जस्टिफाई करते हैं कि जो वहाँ का पुलिस ऑफिसर था या जो भी आईओ था या मौके पर गया तो वो कम से कम उस, उस जिसने मारा उसको ट्रेस करे, भाई आपने क्यों नहीं मारा, आपने क्यों मारा उसको, क्या आपको नहीं लगता कि उसको अरेस्ट करना चाहिए था?
यस, मैं आपकी बात का जवाब दूंगा, मैं आपकी बात का जवाब, मैं आपकी बात का जवाब दूंगा, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं।
और वकीलों ने जो गलती की उन वकीलों के खिलाफ भी आपने एफआईआर कराया है, तो उस जिसके जो पुलिस वाले के खिलाफ एफआईआर हुआ है, क्या पुलिस कमिश्नर को सामने आकर के नहीं बोलना चाहिए कि जो कानूनन जो हमारा एक्शन होगा हम लेंगे? आज तो आपने देखा पेपर भरा हुआ है, जिसने गोली मारी उसको हम हीरो बनाने जा रहे हैं, आप हो सकता है कि उसको मेडल दे दें, मोमेंटो दे दें, पुरस्कार दे दें, तो ये कहाँ का न्याय है?
हो सकता है बाद में वो निर्दोष साबित हो, हो
आप इस बात का जवाब हमें, आप
गोली
सकता है बाद में निर्दोष
आप हमें जवाब दे
चलाने वाला आप मुझे
साबित हो।
दें, आप हमें जवाब दे दें।
बताइए, एक आदमी
एक एक
हाँ
घायल है कि नहीं, आप एडमिट करते हैं? एक मिनट, एक आप ये
यस, हाँ
ऐसे नहीं, ये कोर्ट नहीं है, कोर्ट नहीं है, मुझे जवाब देने दीजिए, मुझे आप, आप एडमिट मत कराओ, मैं अपनी बात का जवाब दूंगा।
एडमिट करते हैं वेद जी? नहीं नहीं, आप आप ये आप ये एडमिट करते हैं कि एक आदमी, नहीं नहीं मुझे,
हाँ हाँ,
जानकारी के लिए बता दूं कितने रिटायर्ड पुलिस अफसर मेरे जैसे कोर्टों के अंदर प्रैक्टिस करते हैं।
हमने रजिस्टर किया है, हमने रजिस्टर किया
हाँ
हाँ हम रजिस्ट्रेशन
है,
बिल्कुल किया है, तो आप, आप इस चीज के गवाह
देते हैं
रजिस्ट्रेशन किया है।
हैं,
हाँ
इस बीच पूर्व राज्यपाल और किरण बेदी जो
आप इस चीज के गवाह हैं।
हाँ।
कि पांडिचेरी की उपराज्यपाल हैं और पूर्व आईपीएस, तो उन्होंने कहा है कि कभी कभी कुछ ऐसे फैसले लेने पड़ते हैं जो नजीर बन जाता है।
जी।
तो वेदभूषण जी, आपकी तरफ से क्या आप माने कि इस तरह का अगर किरण बेदी इस तरह की बातें कह रही हैं तो वो क्या इशारा है?
देखिए मैं आपको उसी टाइम की एक किरण बेदी के शब्द ही बताता हूं। चलो आपके कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर मिसेज किरण बेदी ने बोला था कि जो कानून का सिस्टम है, जमीन के ऊपर, सड़क के ऊपर, कस्तूरबा गांधी मार्ग के ऊपर एक सिपाही ड्यूटी देता है, हर चीज़ ये टू प्लस टू फोर नहीं हो सकती कानून के अंदर, कई बार टू प्लस टू फाइव भी है, कई बार टू प्लस टू थ्री भी रह सकता है और माइनस में भी जा सकता है। ये जो पुलिस की नौकरी है, जो करता है उसको पता है कि किस तरह की जाती है, कितने हार्डशिप्स के अंदर की जाती है। वहां पर जो गोली चली थी उसमें ये बात तो इन्वेस्टिगेशन की है, वो गोली डायरेक्ट उसको फायर नहीं की गई थी, वो छत पे लगकर रिट्रैक्ट होकर उसको छाती पे लगी थी। इसको कोई कहने के लिए तैयार नहीं है। ये सारे कानून विद
नहीं नहीं नहीं
देखिए देखिए एक नया
हैं, कानून को जानते हैं, पुराने
ना हमने तो
फैक्ट मुझे लगता है,
एडवोकेट्स हैं, ये भी
वेद
एक नया,
पुराने
जी,
देखिए
एडवोकेट्स हैं, इतने
हाँ
देखिए एक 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 नया फैक्ट हमारे वेद जी ने आज दे दिया
पुराने एडवोकेट्स हैं, ऐसा ऐसा ऐसा। अरे वो आएगा,
राजेश जी,
मीडिया के लिए।
आपके सामने आएगा, आप इंतजार तो कीजिए,
अब तक दिल्ली पुलिस में के किसी
रा,
आप तो इंतजार तो कीजिए।
स्पोक्स पर्सन ने ये नहीं कहा कि गोली चलाई और गोली चला के छत पे चली, ये नया फोर्स है।
मैंने कहा, मैंने कहा, मैं पहले दिन से कह रहा नहीं, एफएसएल की
अब देखिए बात यह है,
राजेश जी मेरा कहना है
रिपोर्ट आएगी, एफएसएल की रिपोर्ट आएगी, आप
आपने आपने
वेद कुमार जी के
देखिए।
आपने
हिसाब से तो गोली चली और वकील ने पकड़ लिया, इसकी वजह से
पकड़ लिया, हाँ ऐसा ही
हाँ हाँ
लग गई,
लगे।
चलो ऐसा मान लो, चलो आप,
ऐसा ही
अब अब आपने
हाँ ऐसा मान
लग गया, ऐसा
एक सवाल किया
लो, ऐसा मान लो,
हो सकता है।
आईपीएस
मैं
ऐसा मान लो।
आईपीएस किरण बेदी का।
जो कहना चाह रहा हूँ, हाँ
हमारी डिमांड सिर्फ इतनी है कि जो व्यक्ति जिसने गोली चलाई, हम उस व्यक्ति को ये चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी गिरफ्तार हो, इससे ज्यादा हमारी कोई मांग नहीं है।
हम भी ये चाहते हैं, हम भी यही चाहते हैं, हम भी यही चाहते हैं, यदि पुलिस की गलती है,
लेकिन 11 घंटे के प्रोटेस्ट के बाद दो बार पुलिस कमिश्नर आईटीओ पे आए और पुलिस की गैदरिंग को उन्होंने संबोधित किया और आश्वासन दिया। आज पांचवां दिन है, क्या पुलिस कमिश्नर ने एक बार भी किसी गैदरिंग को उन्होंने एड्रेस किया और ये कहा कि हाँ, जो भी व्यक्ति जिसने गोली चलाई है, जिसने ऑर्डर दिया है, जिसने लाठीचार्ज कराया है, जिसने चैम्बर तोड़वाए हैं, जिसने स्टोल पेंटी करवाई है, जिसने लेडीजों के साथ बदतमीजी कराई है, जिसने कार तोड़वाई है, उनके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। ऐसा कैसा पुलिस कमिश्नर, ऐसा कैसा पुलिस कमिश्नर?
अरे तो इंक्वायरी इंक्वायरी का रिपोर्ट तो वेट तो करें, इंक्वायरी का वेट तो कर लें, इंक्वायरी की रिपोर्ट का वेट कर लें।
मुझे एक बात बताइए, अपने पुलिस के लिए आईटीओ पे आके दो दो बार कह देंगे, कमाल है।
वेद वेद भूषण जी, क्या आप मानते हैं कि कहीं ना कहीं पुलिस में वो चूक रही कि गोली उसको जो छाती पे नहीं मारनी चाहिए, पैर में मारते, आप हाथ में मारते, कहीं और मार देते, लेकिन आप छाती पे नहीं मारते?
देखिए अब आप आप इस नतीजे पे ना पहुंचे, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ये सब जुडिस मैटर है, ना मेरे से कुछ कहलवाएं, ना इनको कहने का हक है, ठीक है, उस बारे में आप ना
जी।
नहीं नहीं, इस हमें ना ना ना, इसमें विवाद नहीं है।
विवाद करें। अच्छा
हाँ ये
एक विवाद तब
अच्छा अच्छा,
तो हम अपनी बात तो रख ही सकते
होता है
आप
हैं,
जब एक आदमी हॉस्पिटलाइज नहीं होता और गोली रिकवर नहीं होती।
या मैं कह रहा हूँ हॉस्पिटलाइज्ड है, मान मैंने मान लिया उसको गोली लग गई, मैं क्या इन्वेस्टिगेशन नहीं करने दोगे आप भाई?
मैं कह रहा हूं विवाद तब होता है, एक आदमी ने गोली चलाई, किस लिए इन्वेस्टिगेशन?
मतलब पहले अरेस्ट करके बाद में इन्वेस्टिगेशन
मुझे
होता ही
करें?
यही होता है।
है।
आप तो एसीपी रहे, क्या बात
अरे नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा
कॉग्निजेबल जो
कर रहे हैं?
नहीं है, पहले
कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में
आपने 307 के अंदर मुझे एक
बिल बिल्कुल
जो नॉन बेलेबल
बात, वाह,
नो, कोई एविडेंस ही ना हो किसी के खिलाफ और आप उसे
ऑफेंस होते हैं, जो कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं,
300
अरेस्ट कर लो।
हाँ
मतलब मुझे एक बात, 307 में गोली चलाने के बाद ही हथियार दर्ज मिलेगा, उसके
अरे उसे मत, अरे तो उसको पता तो लगे उसका सेल्फ जो डिफेंस था 106 में, वो नहीं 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 नहीं, वो
ये वो बात जेल में एट the उसने
मैं वेद कुमार जी, वेद
पहले देखा जाएगा, वो भी
एंटीसिपेटरी
कुमार जी, मैं
वो भी इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा,
बेल फाइल करेगा, he has to file anticipatory bail.
Ved Kumar ji,
वो भी इन्वेस्टिगेट।
Anticipatory bail के टाइम में वो स्टेटमेंट आईओ को देगा कि मैंने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई।
मैं तो कह रहा हूँ इससे अच्छा तो इन्वेस्टिगेशन आप ही लोगों को दे दी जाए,
नहीं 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 वेद कुमार
आप
आप ही अरेस्ट करके
जी मेरी बात
मुझे
सजा दिलवा देना,
सुनिए, मेरी बात
एक बात, आप
आप ही सजा
सुनिए,
रिटायर्ड,
दिलवा देना उनको,
वे,
आप दिल्ली पुलिस में
आप ही
वेद कुमार जी मेरी बात
आपने
आईओ बन जाओ, आप ही पुलिस बन जाओ,
नहीं नहीं, नहीं मेरी बात सुनिए, एक बात जो मैं
ये अरे
कोर्ट भी आप बन जाओ, जज भी आप बन जाओ।
वेद कुमार जी जो मैं एक जो एक बात जो बताना चाह रहा हूँ राजेश जी, वहाँ पर हंड्रेड के करीब इनमेट्स थे जेल लॉकअप के अंदर।
सेल्फ डिफेंस किसी को कहेगा?
आप थोड़ा सा अप्रिशिएट करो पोजीशन को, वहाँ सौ के करीब वहाँ पुलिस वाले थे।
और वहाँ पर ऐसा कोई अरेंजमेंट नहीं है कि वहाँ पे टीयर गैस छोड़ने का अरेंजमेंट हो, ऐसा कोई वहाँ पर वाटर कैनन हो। अगर ऐसी स्थिति तो किसी दिन भी पैदा हो सकती है। वहाँ सेंगर जैसे वहाँ पर एक्यूज अंदर आ रहे हैं, तो आप इतने प्रिपेयर्ड नहीं हैं वहाँ कि अगर कोई 150 का मॉब आ गया, आज तो वकीलों का मामला है, कल को कोई भी वहाँ 200-400 आदमी आकर के वहाँ अटैक कर सकता है। तो क्या आपके पास ये सब स्टेप्स पहले नहीं है? उसकी सीधा आपने गोली ही रखी हुई है रिवॉल्वर कि कोई भी आएगा यहाँ गोली मार देंगे,
हाँ, गोली मार दें।
देखिए आप
ये प्राइवेट डिफेंस है।
हाँ,
आप तो इतने बड़े सीनियर ऑफिसर रहे हैं, आपको बताइए कि वहाँ टीयर गैस होना चाहिए कि नहीं, वाटर कैनन का किसी तरह का छोटे लेवल का इंतजाम होना चाहिए कि नहीं?
ये भीड़ भीड़ सब कुछ है, वेल इक्विप्ड है, police is well equipped,
कुछ नहीं चलाया गया,
नहीं
सर लेकिन
well
नहीं, अगर अगर
एक सवाल
equipped है पुलिस।
कुछ भी यूज नहीं हुआ वहाँ।
ये कह रहे हैं कि वेल इक्विप्ड है
नहीं, उस उस टाइम
सर लेकिन एक सवाल
तो यूज क्यों नहीं किया गया?
<coughs> वहाँ कुछ नहीं
ऐसी स्थिति नहीं थी
अच्छा,
राजेश जी, वहाँ कुछ
वहां पर, ऐसी
मैं
भी यूज नहीं हुआ।
स्थिति नहीं थी कि वहां इतना मौका पुलिस को
मैं गोल मैं मैं मैं
हाँ
मिलता कि वो टीयर गैस चलाते, पानी चलाते या वार्निंग देते, मौका ही नहीं था इतना।
मैं अच्छा, मैं गोली चलने से मैं मैं छोड़ दीजिए, वकील आने से पहले कर दीजिए, चलिए
आमने सामने से शेर आ रहा है, मैं पानी का इस्तेमाल करूंगा, मैं अपने आप को बचाऊंगा।
हाँ,
वकील बाद में आए।
अच्छा सर,
क्या गाड़ी पार्किंग को लेके आपके पास ऑप्शन है? कानून में कोई प्रावधान है कि अगर आदमी रॉन्ग पार्किंग करता है तो उसके क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं?
अच्छा, मतलब वो
उसको चला कर
चालान,
पुलिस सड़क, मतलब सड़क पे खड़ी गाड़ी खड़ी कर दो, ट्रैफिक जाम कर दो, कि भाई चालान हो तो कर देना
ट्रैफिक चालान कर दो।
ट्रैफिक जाम, आप आप अगर आप
मेरा। अरे वहाँ वहाँ प्रिजनर्स की गाड़ियां आती हैं श्रीमान जी, आपको ही पता है।
तो आप गाड़ी के पास टो नहीं करवा सकते?
नहीं नहीं टो, अरे वो सामने ड्राइवर उतर रहे हैं, वकील साहब उतर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट किए कि सर अपनी गाड़ी हटा लीजिए, गाड़ी बैक कर।
अच्छा, तो गाड़ी टो करने का ऑप्शन है, गाड़ी का चालान करने का
अरे सर आप टो करने का फिर,
अच्छा विष्णु जी आपसे
ऑप्शन है, गाड़ी का
अरे नहीं
आपसे
इंपाउंड कर,
आप, मतलब
एक सवाल विष्णु जी
जी जी जी
आप टो करने पे लगे रहो, मतलब गाड़ियां
कि वकीलों का काम जिरह करना है, लेकिन आप लोग इस तरह से
जी
कोर्ट में जिरह करें ना।
पुलिस के साथ पुलिस के साथ इस तरह से अगर मारपीट पर उतर रहे हैं तो ये कितना वाजिब है?
जी। देखिए, आप मुझे एक इंसिडेंट ऐसा बता दीजिए जहां पे पुलिस के साथ कोई इस तरीके की मारपीट हुई हो।
जी। जी।
दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख का एक अलग इंसिडेंट जो साकेत का बताया जा रहा है, जहां पे एक मोटरसाइकिल पे कांस्टेबल हैं और वहां पे कोई ब्लैक एंड वाइट के अंदर कोई व्यक्ति उनके साथ बदतमीजी कर रहा है।
जी। जी।
आइडेंटिफाई आप करिए, बार काउंसिल के दो यहाँ सम्मानित मेंबर बैठे हैं, वो डेफिनेटली कॉग्निजेंस लेके उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। वी आर नॉट सेइंग, लेकिन हम कह रहे हैं कि क्या थप्पड़ थप्पड़ और गोली को आप बराबर कर सकते हैं?
मेरा एक सवाल है आपसे विष्णु जी, मेरा आपसे एक सवाल है, दोनों से मेरा एक सवाल है,
323 बेलेबल है, 307 नॉन बेलेबल है। आप जो भी आपने डिफेंस देना है कि सेल्फ डिफेंस में चलाई, हवा में
मैं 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 ए ए
मेरा
चलाई, यहां
एक ए
एक सवाल है, आप दोनों से एक सवाल है
चलाई,
हाँ ए एक
मेरा,
आप एफआईआर में अरेस्ट होने के बाद या एंटिसिपेटरी बेल में आईओ को दीजिए अपनी ये जो भी आप
विष्णु
मेरा आप दोनों से
विष्णु एक
डिफेंस देना चाहें।
एक सवाल है,
उसमें, हाँ सर, उसमें सर
जी
मेरा सवाल ले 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 लें,
एक मिनट, उसमें जो ए, वो जो घटना साकेत,
प्लीज बताइए।
मेरा एक सवाल ले लें इसी बात के ऊपर।
जो घटना की जो एक साकेत की जो बता रहे हैं जिसमें कितना हाइपर हुआ है मामला, उसमें वेद जी को पता नहीं आइडिया है कि नहीं, उसमें एफआईआर दर्ज हो गया है जो भी
जी
पता है उसमें एफआईआर है, एफआईआर दर्ज है।
उन लोग हैं उसमें।
तीन सौ बानवे में,
नहीं नहीं सुनो, उसमें एफआईआर क्या दर्ज होता है?
हाँ हाँ
186, 353, ये सफिशिएंट था।
डकैती का एलिगेशन भी लगा है।
हाँ थ्री हाँ थ्री नाइन्टी टू
हाँ नहीं, अगला सेक्शन आ रहा हूँ, वो 392 है रॉबरी। दुनिया ने देखा है वो झगड़ा, वो नहीं नहीं अभी वहीं
ये क्यों लगा है वेदभूषण जी आपको जानना
देखिए वो इन्वेस्टिगेशन का सब्जेक्ट है, उस पर नहीं है।
नहीं रुको, वहीं आगे चलता हूँ।
पहला एक सवाल मैं एक लेना चाहूंगा, एक सवाल लेना चाहूंगा मैं,
वेद वे, वेद जी मैं आगे चल रहा हूँ, अभी वहीं नहीं रुक रहा है,
बड़ा बड़ा दुख होता है।
एक सवाल।
हाँ हाँ
392 नहीं रुक रहा है, 332 वो भी ग्रीवियस इंजरीज के लिए है, वहाँ कोई ऐसी ग्रीवियस इंजरी नहीं हुई एक्सेप्ट थप्पड़ और जो दिख रहा है।
हाँ। हाँ।
हाँ। उसके बाद 506 वो कि जान से मारने की धमकी, वो भी ऐसा कहीं कुछ रिकॉर्डिंग नहीं है।
हाँ। धमकी धमकी। हाँ।
यही तो रोना है कि जहां पुलिस की अपनी मर्जी है, छः सेक्शन लगाए हैं, अरे लगा दो
सेक्शन लगा दिए।
अब मेरा एक सवाल ले लें, एक मेरा सवाल ले लें,
सेक्शन, लेकिन जो तुम्हारे ऊपर लगा है उसमें भी तो कार्रवाई करो।
जी जी जी
That is only request. ACP साहब आपसे वही रिक्वेस्ट है।
मेरा एक सवाल है, आप मेरी भी आपसे मेरी भी आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरे आपसे मेरी दोनों से एक रिक्वेस्ट है,
क्या वो वो डकैती का मैटर है, वो रॉबरी का मैटर है वो? हम शांत हैं, आप बताइए इसका क्या डकैती का मैटर है वो?
एक मेरी रिक्वेस्ट है, आप कहते हैं बार काउंसिल कॉग्निजेंस ले रही है, संज्ञान ले रही है।
नहीं नहीं, आप डकैती का बताइए कि वो डकैती का मैटर है
अब दो मिनट रुको ना, मैं उस पर भी आ रहा हूँ, आप पहले
आप आप
क्या?
सुनते नहीं, आप
आप देखिए देखिए दो
जवाब नहीं देंगे आप।
सुनते नहीं ना, मैं उस पर भी आ रहा हूँ, उस पर भी आ रहा हूँ, उस पर भी आ रहा हूँ, दोनों का दोनों का जवाब दे रहा हूँ,
कॉग्निजेंस कॉग्न देखिए देखिए मेरी बात सुनिए। सवाल सवाल बार काउंसिल वाला बाद में
थ्री
आप सुनते
आ
नाइन्टी टू
नहीं, आप
जाएगा।
आपने तो जिंदगी
पहले
नहीं सुनना चाहते।
भर,
अरे आप सुनो तो सही, मैंने
सवाल तीन सौ बानवे लगाने का आपको
आपने तो जिंदगी भर,
मान लिया, आप सुनो तो सही ना,
आप रिटायर्ड एसीपी रह चुके हैं,
आपने तो जिंदगी
मैं कह
आप ये बताइए कि
भर आपने देखा मुकदमा,
अरे मेरी बात तो
क्या तीन सौ
तीन
सुनो ना,
बानवे बनता है?
सौ बानवे का मुकदमा है क्या?
सवाल तो ले, मेरा एक सवाल तो ले लो, मेरा पहले
जिस तरह से शनिवार के शनिवार को जो हिंसा हुई है पुलिस और वकीलों के बीच, उसके बाद से दिल्ली के सभी छह जिला अदालतों में काम ठप है और वकील एक तरफ जहां प्रोटेस्ट को लेकर के अपनी मांग पड़ रहे हैं, तो वहीं दिल्ली पुलिस प्रदर्शन के बाद एक बार फिर से अपने काम पर लौट आई है। और इस बीच जो पुलिस आयुक्त हैं, पुलिस कमिश्नर, उन्होंने आला अधिकारियों के साथ मुलाकात की। उसके बाद उपराज्यपाल के साथ भी उनकी बैठक हुई है, जिसमें उन्होंने जो दिल्ली की जो स्थिति है समीक्षा बैठक की है। तो अब वेदभूषण जी, जी जी आप सवाल अपना बताइए।
मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल है, दोनों मेरे मुअज्जिज दोस्त बैठे हुए हैं,
जी
जी
आप कहते हैं बार काउंसिल जो जो भी गिल्टी है उनके खिलाफ एक्शन लेंगे, मान लिया मैंने, आप इंक्वायरी भी करेंगे।
जी जी।
मुझे एक चीज़ बता दीजिए, पूरे हिंदुस्तान, दिल्ली नहीं पूरे हिंदुस्तान में किसी वकील का आज तक लाइसेंस बार काउंसिल ने रिवोक किया हो, उसको सस्पेंड किया हो, एक
सौ परसेंट, सौ
क्या
एग्जाम्पल बता दीजिए, एक,
परसेंट, सौ
अरे कितने
एक
परसेंट।
हैं? आप
मैं पिछले
बताइए दिल्ली में किसका हुआ है?
देखिए एसीपी साहब,
अठारह साल से हूँ, मैं पिछले
कहीं नहीं हुआ किसी का बार का
देखिए वेद जी
अठारह साल से हूँ और
लाइसेंस, कोई नहीं
वेद जी
इसमें
हुआ।
वेद जी वेद जी,
सैकड़ों लोगों का कैंसिल हुआ है।
अच्छा अब
सैकड़ों लोगों का।
अभी
वेद जी,
अरे नहीं,
आपने उसका तोमर का सुना था, आपने जो आप गवर्नमेंट में जो मिनिस्टर थे वो
आप इनको हाँ, जो लॉ मिनिस्टर था
अच्छा
इनरोलमेंट मेरे ही हाथ का था और एक्शन भी हमने
हाँ।
अच्छा, अब दूसरा आपका,
लिया और उसका लाइसेंस
देखिए
आपके
भी सस्पेंड हुआ।
क्या है, मैं मैं मैं
दूसरा आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ, दूसरी
आप कैसी
तिवारी जी मैं
बात आप
बात कर रहे हैं आप?
तिवारी जी मैं बताता हूँ
हाँ
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ।
क्या है।
वो
हमारे साथ जो डिफेंस में जो लोग आते हैं उनके पास आंकड़े हैं नहीं, उनके पास तथ्य है नहीं, वो ये चाहते हैं कि बस हम पुलिस का डिफेंस लें, हमें तो एक स्टीरियोटाइप लाइन पे चलना है, यही हमारा डिफेंस है।
जी
हमने कहा कितना हमने लाइसेंस रिवोक किए हैं, आप देख सकते हैं बार काउंसिल
मैंने बिल्कुल कार्रवाई, लेकिन
आपको न्यायालय पर विश्वास है नहीं है?
आरटीआई, आप
वेदभूषण जी,
आपको न्यायालय पर विश्वास है नहीं है?
न्यायालय से पहले
वेदभूषण जी एक छोटा सा सवाल है।
आपको न्यायालय की कार्रवाई पर विश्वास है नहीं है?
पुलिस आती है, न्यायालय से पहले पुलिस आती है,
वेदभूषण जी,
हाँ तो न्यायालय के अंडर में ही हो रहा है अब वो तो, अब इंक्वायरी अब तो जस्टिस साहब कर रहे हैं, अब तो हाई कोर्ट के हाँ इंक्वायरी कर रहे हैं।
न्यायालय बाद में आता है। नो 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 नो, आप देखिए जस्टिस इंक्वायरी कर रहे हैं, 307 आईपीसी में इंक्वायरी की जरूरत नहीं है, इंक्वायरी की जरूरत है कोई इंसिडेंट हुआ
अरे हाँ नहीं, हाँ तो आने तो दो, छह हफ्ते तो वेट करो।
वेदभूषण जी एक छोटा सवाल है कि जब आप वकीलों के साथ इस तरह का सलूक अगर पुलिस कर रही है तो आम लोगों के साथ किस तरह का सलूक करेगी?
छह हफ्ते में। आम लोगों के साथ तो आप देख
अरे
एक मिनट बोल।
लीजिए, ये मैं मैं
मेरा अब मैं आपसे एक, इसमें से एक सवाल पैदा होता है,
जी।
इन्होंने
मैं एक सवाल, यदि इस, इस, इस प्रकरण के अंदर एक वकील ना होके कहा आम आदमी को गोली लगती तो क्या आप तब भी इस तरह से धरना प्रदर्शन करते? बताइए, स्ट्राइक करते?
बिल्कुल बिल्कुल करते,
वो तो फिर आपको, आप खुद ही, आपका कमिश्नर ही आपको अंदर कर देता,
बताइए, आप बताइए, आप बताइए, आप बताइए कि आप कर सकते थे क्या?
हाँ
आपका कमिश्नर ही अंदर कर
आप लोग करते?
हाँ
केवल
देता, क्योंकि ये
करते।
चूंकि वो आपकी, क्योंकि वो आपकी
वकीलों के साथ झगड़ा है इसलिए
ये ईगो,
फ्रेटर्निटी के आदमी हैं,
नाक का इशू इशू
ये
आपकी
बना लिया।
ये ये
बिरादरी का आदमी है इसलिए आप कर रहे हैं,
बेजी देखिए, ये
ये
अदरवाइज आम आदमी के लिए नहीं।
आम आदमी के साथ होता तो अब
हाँ
नहीं नहीं तिवारी जी, तिवारी जी नहीं, तिवारी जी नहीं होता,
तक आप उसको अंदर कर चुके होते। ये केवल वकीलों के
ये
तिवारी जी नहीं,
साथ है,
ईगो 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 ईगो
नहीं नहीं ये नहीं, नहीं ऐसा नहीं।
तो वकीलों के साथ
यदि उसकी गलती है वो अरेस्ट होगा एक दिन।
आपके पुलिस कमिश्नर का,
तिवारी जी
किरण बेदी को एक वकील ने हराया और अब वकीलों के साथ आपकी अदावत है, इसलिए आपने कहा कि वकीलों का मामला है,
आपके
नहीं नहीं उसको इससे लिंक ना करा जाए,
इनको गोली लाग मार दो, मर भी जाए तो भी अरेस्ट
तो भी कोई फर्क
नहीं नहीं
नहीं करना।
नहीं पड़ता।
इससे इससे उसको लिंक नहीं किया जा सकता।
आपका डीसीपी, एडिशनल डीसीपी कमिश्नर के साथ खड़े होके 11 घंटे तक दिल्ली को जाम करते हैं और एक स्टेटमेंट नहीं।
हम्म
क्या मुझे बताइए, क्या दिल्ली पुलिस इतनी अमानवीय हो गई, इतनी दिल्ली पुलिस इतनी अमानवीय हो गई कि उनको कि उनको एक शब्द
He is not a political leader, he is not a राजनीतिक लीडर नहीं है कि वो आकर टीवी टीवी के ऊपर भाषणबाजी करें या इस तरह के स्टेटमेंट देते रहें।
तो आपको क्या लगता है कि
कहने में भी दिक्कत हो रही है?
नहीं देना भी नहीं बनता, उनका बनता भी नहीं है।
मतलब
नहीं, आपको लगता है किरण बेदी को नहीं देना चाहिए इस तरह के बयान?
नहीं, किरण बेदी के बारे में नहीं, कमिश्नर के बात कर रहे हैं
मैं कह रहा हूं कमिश्नर की बात कर रहा हूं,
जी जी
फिलहाल अभी कर रहे हैं।
मैं दिल्ली पुलिस कमिश्नर, दिल्ली के ज्वाइंट सीपी, सीपी उनकी बात कर रहा हूं कि दो तारीख से लेके आज तक कोई किसी तरीके का इंसिडेंट नहीं, उन्होंने किसी तरीके का कोई स्टेटमेंट नहीं दिया कि ये इंसिडेंट क्यों हुआ, किन परिस्थितियों में हुआ, क्या रहा,
जी जी।
एक बार कंडेम भी नहीं किया उन्होंने,
और कंडेम्ड करें कि ये व्यक्ति गलती से गोली चल गई, इस व्यक्ति को हम कार्रवाई कर रहे हैं, एफआईआर हमने अंडर सेक्शन है, स्क्रूटनी है, विद इन थ्री डेज में हम अरेस्ट करेंगे, बेल अप्लाई करेगा, हम जो एग्जैक्ट प्रोसीजर ऑफ लॉ है वो हम अडॉप्ट करेंगे। नहीं, हम तो अपने नाक की लड़ाई के लिए हमारा ईगो है कि अगर वकीलों के साथ अगर कोई लड़ाई हुई है हमारी और किसी आदमी ने गोली चलाई है, अगर वो गोली मार
तो उसको बचाना है।
मतलब वो अरेस्ट हो जाएगा तो आप खुश हो गए, स्ट्राइक खत्म कर दोगे, मतलब स्ट्राइक खत्म, आप, आप,
के जान में, बिल्कुल आप
हाँ,
आप बोलो चैनल पर कि यदि वो अरेस्ट हो जाएगा तो वो कर देंगे।
आज हम बोल रहे हैं, मैं कह रहा हूं, मैं
<laughs>
यही डिमांड
मुरारी,
आपकी सुन ही नहीं रहा है, आपकी कोई सुन ही
ही यही है।
हमारी डिमांड,
नहीं
नहीं रहा है
हमारी
नहीं, हमारी तो
बार, अरे कोई
डिमांड,
डिमांड ही यही है।
नहीं सुनना आपकी, आपकी कोई सुन ही नहीं रहा है।
हमारी डिमांड वो
तिवारी
बार
व्यक्ति जिस व्यक्ति,
जी, एक, एक आपसे सवाल है कि आज आज वकीलों ने
काउंसिल तो पहले से कह रही है, परसों से कह रही है कॉल ऑफ कर दो, आ जाओ वापस, कोई
हाँ।
एक मिनट,
आ नहीं रहा। अब उसके बाद क्या गारंटी है
आज वकीलों ने पुलिस को पीटा है,
हाँ
कि आ जाएंगे?
कल कोई और ग्रुप पीट सकता है, परसों कोई और, तो क्या ये आपको लगता है कि वर्दी वालों को इस तरह से
हाँ,
नहीं देखिए, किसी किसी भी इंडिविजुअल झगड़ों को हम जनरलाइज नहीं कर सकते।
निशाना बनाया जाना है?
इस तरह की घटना दिन भर में कई बार होती है और पुलिस इसको हैंडल करती रहती है, तो ऐसा हम इसको जनरलाइज नहीं कर सकते कि कोई भी किसी को मार सकता है। वैसे आए दिन देखा आपने, जहां पुलिस एक्सेसिव पावर यूज करती है वहां पब्लिक पीट भी देती है, उसमें भी कार्रवाई होती है। यहाँ तो ये इशू हो गया कि वकीलों के खिलाफ हुआ है तो इसमें हमने कोई कार्रवाई नहीं करनी है, ये ये हो गया, this is the situation.
देखिए वकील ये मानते हैं कि हम प्रिविलेज क्लास से हैं, हम कानून से ऊपर उठ के हैं और हमारे कहने पे तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए, अदरवाइज हम हड़ताल रखेंगे, हम सिस्टम को चलने नहीं देंगे, हम हाईजैक करके रखेंगे सिस्टम को।
हाँ, नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। आप, आपके पास सारी आर्बिट्रेरी पावर है, आप पूरे अपने आर्बिट्रेरीनेस,
ऐसा कुछ नहीं है, कोई पावर
देखिए
पूरी
नहीं है।
देखिए,
वो केस आपके पास ही आएगा कोर्ट में तिवारी जी, वो जब
आर्बिट्रेरीनेस चलाते रहें, कोई बात नहीं। वो तो
हाँ
एएसआई अरेस्ट होगा आप ही बेल कराओगे, आप ही लड़ने के आओगे, कहेंगे तो इनोसेंट था
आ, नहीं, वहाँ जब
कि आपको अब अगर वो वकीलों की ये मांग है कि जिन्होंने गोली चलाई है और चेस्ट पे मारी है गोली, या तो उनको अगर उनके खिलाफ कार्रवाई हो, एक्शन हो।
जी। एफआईआर हो गई है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, एसआईटी फ्रेम हो चुकी है, हाई कोर्ट के एक रिटायर्ड जस्टिस उनकी इंक्वायरी में इंक्वायरी कर रहे हैं।
आप मुझे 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 लगता है, मुझे लगता है वेद जी की, मुझे मुझे लगता है वेद जी की इंफॉर्मेशन में शायद थोड़ी सी कमी है।
व्हाट मोर इज रिक्वायर्ड, इससे ज्यादा और क्या चाहिए? बिल्कुल आप चाह रहे हैं कि अभी रिवॉल्वर निकाल के गन निकाल कर मार दिया जाए।
अगर एफआईआर हो गई है तो मुझे उस एफआईआर का नंबर बता दें, किस सेक्शन में हुई है वो बता दें, कि आप मुझे उसका पब्लिक और मुझे उसका सेक्शन बता दें क्या सेक्शन में हुई है।
दो एफआईआर हुई है, प्रोटेक्टेड एफआईआर नहीं, पब्लिक पब्लिक डोमेन में अभी नहीं लाई जा सकती, पब्लिक डोमेन में नहीं लाई जा सकती अभी वो, क्योंकि मैटर सबजुडिस है, अभी वो पब्लिक डोमेन
अगर आप कह देंगे, देखिए मैं कई बार चैनल्स पे कह चुका
नहीं नहीं, हमें
में नहीं लाई जा सकती।
हूं, कई बार कह चुका हूं, हाँ
मालूम है जो उस पुलिस वाले के खिलाफ 307 की एफआईआर दर्ज हुई हमारी तरफ से,
हाँ,
अब पता है तो इनको बता दो, इनको एफआईआर आपको
पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं है? पब्लिक डोमेन
आप आप
पता,
में क्यों नहीं है?
अरे
आप सब
आप इनको दे दो ना एफआईआर की कॉपी,
आप उसमें अरेस्ट तो
पता है, हाई
आप दे दो इनको।
कराइए,
कोर्ट का ऑर्डर में है, लेकिन आप हमें, हम तो यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं
आप नहीं, आपको नहीं पता एफआईआर हुई है नहीं हुई,
आप आप
आपसे
आप आपके साथ ही बता रहे हैं,
उसका नंबर और अरेस्ट,
वेद जी, हम यही
आपके साथ ही बता रहे हैं, आप ले
मैं कह रहा हूं
नहीं नहीं वेद
लो इनसे एफआईआर,
उसमें अरेस्ट तो
वेद
आप इनको व्हाट्सएप कर
करवाइए,
नहीं तो सर जब एफआईआर हो गई है तो फिर प्रोटेस्ट क्यों, फिर खत्म क्यों नहीं जा रहा है
दो, आप इनको अरेस्ट
नहीं नहीं नहीं, हमारा तो रिक्वेस्ट है कि जो मारा है 307 का मुकदमा दर्ज
इसको?
मतलब सजा भी साथ के साथ ही कर दो,
है, उसको अरेस्ट क्यों नहीं करते हो?
अरेस्ट करें।
अरेस्ट करके सजा भी करा दो साथ के साथ।
307 नॉन बेलेबल होता है और नॉन
सजा नहीं होती साथ में, ऐसा अरेस्ट होता है। आप हथियार कैसे इंपाउंड करोगे? आपने तो डिफेंस ले लिया कि जो रिवॉल्वर भी चोरी हो गई, ऐसा क्या है यार?
अरे पुलिस वालों की दो दो रिवॉल्वर गायब है, उसकी कौन जिम्मेदारी लेगा? क्या आप किसकी गोली,
ऐसा नहीं,
पुलिस की तो कंप्लेन पूरा पूरा पूरा
किसकी गोली से वो मरा है, वो आदमी चोट लगी, कौन जिम्मेदार है इसका?
ये अनएंडिंग आर्गुमेंट
देश जानता है कि
दो दो
है।
पुलिस, देखिए पूरा
रिवॉल्वर गायब है पुलिस की, किसकी गोली से उसको चोट लगी है?
तो सर एक एक बार तिवारी जी एक बार आपसे सवाल है थोड़ा समअप करके कि फ्यूचर में, भविष्य में इस तरह की घटनाएं ना हो, इसके लिए दोनों बारी बारी से तीनों एक छोटे छोटे से एक जवाब दीजिए।
जी जी,
फ्यूचर में अगर इस तरह की घटनाएं ना हो तो उसके लिए क्या होना चाहिए? आपको वकीलों की तरफ से क्या होना चाहिए, पुलिस की तरफ से क्या होना चाहिए, जो ऐसा, क्योंकि ये कहीं ना कहीं इस तरह की घटना काले कोट और वर्दी दोनों को शर्मसार कर रही है।
दोबारा भी हो सकती है, रिपीट हो सकती है।
तो ऐसा
देखिए वो ये ऐसा नहीं कि मेरा प्रोफेशन है और मेरा ये जॉब है तो इस वजह से मैं ऐसा कह रहा हूँ। लॉयर्स जो मेजोरिटी है वो हमेशा अपने रेस्ट्रेन में रहती है, क्योंकि उसके पास ऐसा कोई स्टेचुटरी पावर नहीं है कि किसी के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज कर दे, किसी को लॉकअप में बंद कर दे, किसी को पीट दे।
जी
ना उसके पास गोली होता है ना हथियार होता है, उसके पास पेन होता है, पेपर होता है, जबान होती है, इसी से वो अपना पूरा प्रोफेशन को कैरी करता है।
जी।
बहुत रेपुटेड प्रोफेशन है, नोबल है। तो मैं तो यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब लॉयर अपने आप को रिस्ट्रेन रखते भी हैं और रखेंगे भी। और साथ साथ मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि जो अब टाइम बदल गया है, सोशल मीडिया का टाइम हो गया है, पुलिस जो पर्सनल्स हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जो पहले होता होगा सौ पचास साल पहले, आज की डेट में आप अपने जो एट्रोसिटीज़ हैं उस पर लिमिट रखें।
जी।
किसी को जब मन करे गोली न मार दें, किसी को पीट दें, किसी को लॉकअप में बंद कर दें। अगर ऐसा कुछ होता है तो आपके सीनियर ऑफिसरों को आगे आकर के इमीडिएटली उस सिचुएशन को मैनिपुलेट करके और हैंडओवर करके सॉल्व करके उस मामले को आप सही ट्रैक पर लाएं और लीगल तरीके से उसको एग्जीक्यूट करें।
जी वेदभूषण जी।
जी, मेरे दो सजेशन है इसके बारे में।
जी।
पहला सजेशन है, जैसे डॉक्टर्स के लिए, नर्स के लिए, अस्पताल के प्रीमिसेस के अंदर उनको सिक्योरिटी देने के लिए एक मेडिकल के लिए एक एक्ट लाया गया है, उनके प्रोटेक्शन के लिए एक एक्ट लाया गया है। इसी तरह पूरे इंडिया में जो पुलिस ऑफिसर्स अपनी ड्यूटी को अंजाम दे रहे हैं, अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाकर नौकरी कर रहे हैं, उनके लिए भारत सरकार को, इस संसद को एक एक्ट पारित किया जाए जिसमें कि जो उनके ऊपर चाहे वकील हो, चाहे प्रेस हो, चाहे कोई भी वर्ग हो, यदि उनके ऊपर अटैक करता है तो उनको नॉन बेलेबल सेक्शंस में बुक किया जाए, जिससे कि एक डेटरेंट हो। नंबर दो, जिस तरह से विदेशों में होता है, यूरोपियन कंट्रीज में आप जाके देखें कोर्ट और वकील और पुलिस किस तरह से सिस्टम काम करते हैं। कोर्ट के प्रीमिसेस को और एडवोकेट के प्रीमिसेस को और पुलिस के प्रीमिसेस को सबको अलग अलग कर दिया जाए। कोर्ट का अलग प्रीमिसेस हो, चाहे उसके बराबर की बाउंड्री के अंदर पुलिस का प्रीमिसेस हो, जिससे कि कोर्ट का काम अफेक्ट ना हो, कोर्ट अपना सुचारू रूप से काम करते रहे। आपको स्ट्राइक पे रहना है, आप एक साल तक स्ट्राइक पे रखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब वक्त आ चुका है कि इस तरह की जब भी कोर्ट्स बनाई जाएं इस तरह की चीज़ों का ध्यान रखा जाए। और जो मैं एक्ट की रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आपको कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। पुलिस आपके भी भाई हैं, आपके भी साथी हैं और आप मेरे अंदर से ही हैं। हम एक सिक्के के दो पहलू हैं, दो कॉइन्स के एक हिस्से हैं, इसमें कोई मतभेद और मनभेद नहीं होना चाहिए। मेरी फिर रिक्वेस्ट है अपने साथियों से, अपने जो एडवोकेट्स की, मेरे दोस्तों की फ्रेटर्निटी है, अब इसको कॉल ऑफ करें, अब काम पर लौटें। हम लोग आपके साथ हैं, हम आपकी प्रोटेक्शन करेंगे और इसमें न्याय होगा इसके अंदर।
शर्मा जी आप पे आएंगे। तो वेद वेदभूषण जी, एक छोटा सवाल है कि अगर पुलिस खुद अपने लिए सिक्योरिटी मांग रही है तो ये थोड़ी हास्यास्पद सी स्थिति है।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शर्म की स्थिति है।
मैं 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 इसका जवाब मैं दे देता हूँ। मैं मैं इसका जवाब दे देता हूँ।
हाँ, हमारे लिए डूबने वाली स्थिति है डेमोक्रेसी के अंदर।
हमारे वेद जी ने वेद जी ने मांगा कि एड के पुलिस के लिए प्रोटेक्शन एक्ट चाहिए।
ये हम गिड़गिड़ा रहे हैं कि हमारी सुरक्षा दी जाए।
देखिए आईपीसी में ऐसे कई सारे सेक्शन हैं जहां पे कि आ, अलग सेक्शन, ऐसे सेक्शन है कि आप सरकारी
नहीं, अलग एक्ट बन जाएगा तो क्या नुकसान हो जाएगा?
ऑन ड्यूटी अगर
काम में अगर बाधा
हाँ बिल्कुल, मेडिकल के
ऑन ड्यूटी अगर पीटा जा रहा है,
डालते हैं तो सब नॉन बेलेबल है, नॉन बेलेबल है।
डॉक्टर्स के लिए बना हुआ है, नर्सिस के लिए है, कंपाउंडर, यस
अब अब इसमें अब
पुलिस के लिए भी है,
यस
इसका अब इसका
पुलिस के लिए भी है।
बन जाए।
पुलिस के लिए ही है,
ऑलरेडी ऑलरेडी है आईपीसी में सेक्शन 197 है।
नहीं, पुलिस के पुलिस नहीं, एक्ट नहीं है कोई, नहीं नहीं कोई नहीं
पुलिस के लिए ही सेक्शन है आईपीसी में।
ऑन ड्यूटी अगर पीटा जा रहा है
नहीं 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 कोई एक्ट नहीं है।
और देखिए
ये ये जो सेक्शन लगे हैं 353, 186, 332 ऑलरेडी ये पुलिस प्रोटेक्शन के लिए ही
आप आप मुझे दिखा दीजिए कोई एक्ट है, कोई एक्ट नहीं है।
पुलिस प्रोटेक्शन के लिए ही है।
एक्ट है,
अब आप समझिए कि इसका क्या इसका क्या समाधान क्या है।
इसके लिए अलग से कोई एक्ट की ज़रूरत नहीं।
जी।
देखिए ये टोटल फेलियर पुलिस उच्चाधिकारियों का रहा है। पुलिस का अभी भी रवैया ब्रिटिश शासन जैसा है, जो सौ साल पहले कि किसी को डंडा मारना है, किसी को जेल में बंद करना है, कुछ भी परिवर्तन करना है, कहीं पे भी कुछ कर देना है।
जी।
वो समझते हैं कि ये हमारा मौलिक अधिकार है, हम कुछ भी कर सकते हैं।
क्या आप सम अप इसका आखिरी कंक्लूजन डिबेट का बताइए, फिर खत्म किया जाए इसको।
देखिए, मुझे लगता है कि वो हमें अपनी अपनी ड्यूटी करने की ज़रूरत है।
जी।
आज जो वकीलों का, वकील एक जागरूक समाज है और वकील ही क्यों इन चीज़ों को एजिटेट करता है, क्योंकि उसको कानून के बारे में मालूम है।
जी।
एक आम आदमी को नहीं मालूम है कि एक जनरल सिटीजन को क्या अधिकार प्राप्त है।
जी।
तो लॉयर ऐसी कम्युनिटी है, उसको ये मालूम है कि हमें कैसे पकड़ लिया, हमें पकड़ के क्यों पीटा, हमें गोली मारी, गोली मारी तो उसमें अरेस्ट होना चाहिए, फायर होना चाहिए।
जी।
आज इस वजह से स्थिति पैदा हुई है। अदरवाइज़ आपने देखा होगा रूटीन में बहुत सारे लोग मर जाते हैं, गोली लग जाती है, काउंटर हो जाता है, कहीं बहुत सारी आवाज़ें दब जाती हैं। यहाँ ये थोड़ा समाज ये है ही है उसी का पार्ट। ये जैसे एग्जीक्यूटिव क्लास है, ये कानून को इम्प्लीमेंट करने का इनको पावर दिया हुआ है। तो ये जो कानून इम्प्लीमेंट करते वक्त जो खामियां करते हैं, जो उसमें गलतियां करते हैं, एट्रोसिटीज़ करते हैं, लोगों को तंग करते हैं, उसके लिए लोग हमारे पास आते हैं। उसके लिए हमने वकीलों, जो एक आम आदमी है, उसकी बात को हम लोग कोर्ट के सामने रखते हैं, वही रखते हैं।
हम लोग भी आपके पास आते हैं मदद मांगने, हम लोग भी आपके पास मदद मांगने आते हैं।
सब दुनिया आती है, दुनिया आती है। तो हमारा काम है कि हमारा जो काम है,
पुलिस वालों को प्रॉब्लम आती है तो हम आप लोगों के पास ही आते हैं।
सबसे पहला बिल्कुल
हमारा काम है एक जुडिशियल सिस्टम में असिस्ट करना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है।
जी। जी।
और मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि समाज को हमें लॉफुल सोसाइटी बना के रखना है। इसमें जो हमारा कंट्रीब्यूशन है वो पूरा होता रहना चाहिए।
वो हम करें।